हलो एव्रिवन कैसे हैं आप में नेहा दमायास चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आज की वीडियो में आपको केवा ब्राइन के ग्लूकोस आमाइन प्लस टेबलेट के बारे में रिव्यू दूंगी इसके बारे में बताऊंगी कि ये टेबलेट आपके बोडी को आपके शरील को किस तरीके से फायदा देती है डेटेल में गई साज अपने इसका रिव्यू करेंगे बेनिफिट, साइड एफेक्ट, यूज़स, प्राइज, दोजन, सब के बारे में गई से आप जोड़ों के दर्दे से परिशान हैं, जोड़ों को हेल्थी और स्वस्त बनाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग और इंपर्टेंट होने वाली है जोड़ों को हेल्थी और स्वस्त बनाए रखता है, उनको फ्लेक्सिबल बनाने में मदद करता है, उनकी गत्सिल्था को बनाने का काम करेगा इंग्रीडेंट के बारे में बात करें तो दोस्तों इसमें कोई भी ऐसा हामफल केमिकल नहीं है जो आपके सरीर को कोई नुकसान पहुचाए बलकि आपके सरीर को हेल्थी और स्वस्त बनाए रखने में मदद करता है तो देख लेते हैं कौन-कौन से इंग्रीडेंट हैं जो के आपके जोड़ों को फ्लेक्सिबल बनाएंगे विटमिन सी, ग्लुकसमायन, बोसवेलिया, ब्रोमेलीन, सिट्रस, बायो फ्लेविनोइड, कंसंट्रेट और भी गईस बहुत सारी इंग्रीडेंट हैं जो के आपके जोड़ों के दर्द से राहत देते हैं, उन्हें फ्लेक्सिबल बनाते हैं, उनकी मुबैलिटी को बनाने में मदद करते हैं प्राइस की बाप करें तो गईस इसका प्राइस कोई फिक्स नहीं है, टाइम के कॉर्डिंग उपर नीचे होदा रहता है 60 टैबलेट गईस आपको 800 रुपे में मिलेंगी, जिसे आप औल्लाइन खरीज सकते हैं, मार्केट से पर्चेज कर सकते हैं जैसा भी दोस्तों आपको सही लगे, आप इसे वहाँ से खरीज सकते हैं, वो आपकी चोईस की उपर डिपैंट करता है मैं तो गईस आपको यही सज़ेश करूँगे कि जहां भी आपको सस्ता फोडेवल मिले, आप इसे वहीं से पर्चेज करें वैसे तो गईस हमने डिस्किप्शन बॉक्स में इस प्रोडेक्ट का लिंक मेंशन कर रहता है, अगर आप चाहें तो उस लिंक पे क्लिक करके भी इस प्रोडेक्ट को खरीज सकते हैं यह आद रखें कोई भी प्रोडेक्ट पर्चेज करें तो सबसे पहले उसकी मेनफेक्शरिंग और एक्सपारी डेट आप जरू चेक कर लें तो हमेशा याद रखना है कि हाँ जो भी प्रोडेक्ट पर्चेज करें तो सबसे पहले उसकी मेनफेक्शरिंग और एक्सपारी डेट तो अपन को चेक करनी ही करनी है बहुत ही अच्छा प्रोडेक्ट है जो कि आपकी जोड़ा को फ्लेक्सिबल बनाएगा उनकी गत्सिल्था को बढ़ाने में मदद करेगा लेकिन अगर आप पहले से किसी अन्य परकार की बीमारी से सफर कर रहे है या फिर आप अन्य परकार की दवा का इस्तिमाल कर रहे है तो इसे लेने से पहले एक वार आप डॉक्टर से कंसल्ड जरूर करें डॉक्टर से कंसल्ड कि एवर आपको सकस्तेमाल नहीं करना ना ही ओवर डोसेज इसको लेना है बस इन दो तिन बातों का दिहान रखना है काफी बैस्ट है ये अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक कीजिए फ्रेंड और के साथ शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए जिससे आपको हमारी नएने वीडियो के अपडेट मिलती रहे नएने जानकारियां मिलती रहे और गैस बैल आइकन पर ज़रूर प्रेस कीजिए जिससे जो भी हम वीडियो डालते हैं टाइम टी टाइम आपके पास पहुंचती रहे और इस प्रजक्टिक के रिगारिंग आपका कन्फीजन दूर होता रहे फिर भी कईस यदि आपको इस प्रजक्टिक रिगारिंग या किसी अधर प्रजक्टिक के रिगारिंग कोई जानकारी जाननी चाहिए हो तो आप कमेंट बौक्स में भी कमेंट कर सकते हैं हम आपके लिए अबलेबल रहेंगे आपकी साधा ज़रूर करेंगे सो गैस चैनल को लाइक और सस्क्राइब करना ना भूलें धन्यवाद